तो नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके marksheet में, बिहार बोर्ड के marksheet में अगर फ़ोटो करेक्शन करवाना है, अगर आपने marksheet में फ़ोटो चेंज हो गई है, दूसरे का फ़ोटो लग गया है या फ़ोटो नहीं आया है या आपका फ़ोटो आया है लेकिन दूसरा आप चेंज करवाना चाहते हैं, तो इस सिचुएशन में क्या करना होगा। बहुत सारे यहाँ पे कमेंट आ रहे हैं, बहुत सारे लोग यहाँ पे फ़ोटो सुधार के लिए matric board, bihar board matric के लिए फ़ोटो सुधार के लिए बहुत सारे दूर दूर से यहाँ पे बोर्ड ऑफिस में जा रहे हैं, तो किस तरह से वो सुधरवाएंगे इस वीडियो में हम पूरा इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहने के लिए वीडियो को जरूर लाइक करें। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना देर किए हुए और सब कुछ बताते हैं। इस वीडियो में जो भी बताया जाएगा वो सब कुछ फुली स्टेप बाय स्टेप करके बताया जाएगा, तो पूरा वीडियो अच्छे से देखिए। तो चलिए दिखाते हैं आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेंगे जिससे आप आसानी से सुधरवा सकते हैं। इसको करने के लिए कहाँ आपको जाना होगा सब कुछ इस वीडियो के लास्ट तक पता चल जाएगा। तो चलिए बने रहिए।
तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के वेबसाइट पे हैं और यहाँ पे जो आप करेक्शन की बात करते हैं वहाँ पे टेंथ के लिए, तो यहाँ पे कोई भी यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया जाता है जिससे आप सिलेक्शन कर पाए। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बोर्ड ऑफिस जो पटना में स्थित है, मेन बोर्ड ऑफिस जो पटना है बिहार बोर्ड का, वहाँ पे मैंने गया था वहाँ पे सुधरवाने के लिए। तो कुछ वहाँ पे डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड जो जमा करेंगे आपको वहाँ पे लेना लेके जाना होगा, तो वो भी हम आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो पूरा देखते जाइए। देखिए यहाँ पे जैसे हम पीछे आते हैं, ठीक है, ये देखिए हमारे पास ये एक डॉक्यूमेंट है मैट्रिक सुधार हेतु, ठीक है, फ़ोटो सुधार हेतु कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेंगे ये आपको यहाँ पे दिखाने वाले हैं, ठीक है। तो पूरा आप देखते रहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो मैट्रिक में फ़ोटो सुधार हेतु जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं वो आपके रिक्वायर्ड होंगे। क्या होंगे, पहले आप देख सकते हो कि आवेदन पत्र लिखना होगा विद्यालय से अग्रसित करा के, एक आपको एप्लीकेशन लिखना होगा जिसमें आपको ये दर्शाना होगा कि मेरा फ़ोटो गलत हो गया है या मेरा फ़ोटो गलत छपा गया है, मेरा फ़ोटो नहीं आया है या किसी और का लग गया है। आपका जो मैटर है वो आप लिख लीजिए। उसके बाद आप अपने विद्यालय से अग्रसित कराइए। कहने का मतलब ये है कि आपको अग्रसित मतलब उस पर आपको अग्रसित लिखवाना होगा और विद्यालय के मोहर लगेंगे। इस प्रकार से आप करते हो तो वो आपका हो जाता है रेडी एक डॉक्यूमेंट। फिर बात करते हैं शपथ पत्र, जो कि हर एक हर व्यक्ति के लिए रिक्वायर्ड है। अगर आप कुछ भी सुधरवाने जाएं तो आपको ये डॉक्यूमेंट ज़रूर रखेंगे। क्या है शपथ पत्र, क्या होता है, पूरा इन्फॉर्मेशन दे देते हैं आपको। सबसे पहली बात, कार्यपालक दंडाधिकारी यानी कि जो आपके शपथ पत्र होते हैं, जिसे हम एफिडेविट कहते हैं, आप शपथ पत्र नहीं समझ पा रहे होंगे, लेकिन एफिडेविट कहने से आप जल्दी समझ पाओगे, ठीक है। तो एफिडेविट जो होता है वो कार्यपालक दंडाधिकारी जो आपके कोर्ट होते हैं, सिविल कोर्ट हो या जो भी आपके पास कोर्ट होते हैं, उनके पास आपको जाना होता है। वहाँ पे जो बहुत सारे लोग मिलेंगे जो वकील, उनसे संपर्क करिए कि हमें एफिडेविट बनवाना है। और में उसमें आपको लिखवाना होगा अंग्रेजी लिपि में, यानी इंग्लिश लेटर में आपको लिखवाने होंगे जो भी आपके मैटर है। वो मैटर आप जाइएगा, उनको बताइएगा तो वो ऑटोमेटिक लिख देंगे मैटर। आपको टाइपिंग करवा लेना है, जिसमें एक सौ पाँच रुपये का जो उसमें एक सौ पाँच रुपये का जो टिकट आता है, मोहर आता है, वो आपको लगवाने होंगे। जैसे आप इसको लगवाते हो तो दूसरा पत्र भी आपका तैयार हो जाता है, जिसे हम एफिडेविट कहते हैं, जो इंग्लिश लेटर में लिखवा के एक सौ पाँच रुपये का लगवाना है मोहर। उसके बाद बात करते हैं मूल पंजीयन इन प्रवेश पत्र में विद्यालय प्रधान द्वारा सुधार मोहर का हस्ताक्षर सहित, यानी ये आपके लिए नहीं है, ठीक है। फोटो हेतु आपको यहाँ पे नामांकन पंजी जिला शिक्षा पदाधिकारी का हस्ताक्षर होना चाहिए, ठीक है। जो एक एक बात बता दें, अगर आप जो एप्लीकेशन लिखोगे उसके नीचे यहाँ पे जिला शिक्षा पदाधिकारी का सत्यापन होता है, ठीक है। आपके जो जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं, ऐसे अगर आप छपरा या सीवान, गोपालगंज ये तीन जिला के हैं तो आपको क्या करना होगा कि ये पंजीकरण, पंजीयन, नामांकन पंजी यानी जिसे बोलते हैं आवेदन आवेदन पत्र जो है उसमें आपको लिखने होंगे। और आवेदन पत्र जब लिखोगे तो उसमें आप विद्यालय से अग्रसित करवा लेना। उसके बाद आपको जिला शिक्षा पदाधिकारी के पास जाना होगा और जाकर वहाँ पे हस्ताक्षर और उसको सिग्नेचर करवाने होंगे। जैसे आप इसको करवा लेते हो तो ये आपका डॉक्यूमेंट स्टार्ट हो जाता है और ये आपका एक डॉक्यूमेंट बन जाता है। फिर जो बात आती है, फिर ये आती है फ़ोटो सुधार हेतु आपको विद्यालय लेटर पैड पर विद्यालय प्रधानाधिकारी के द्वारा अनुशंसा करवाना होगा। जैसे कि एक वहाँ पे जो होता है फ़ोटो लेटर पैड, ठीक है, तो फ़ोटो लेटर पैड आपको लिखवाने होंगे। जैसे आप फ़ोटो लेटर पैड आप देखे होगे, नहीं देखे होगे तो हम वीडियो पे भी दिखा देंगे। जैसे आप अपने स्कूल में जाओगे, वहाँ पे बोलोगे कि आप फ़ोटो लेटर लेटर पैड पे आप लिख कर दे दीजिए अपने प्रिंसिपल से, जिसमें फ़ोटो सुधार हेतु करवाना है, उस पर आपको ये सब कुछ करवाना होगा, ठीक है। जैसे आप इसको करवाते हैं उसके बाद ये ऑटोमेटिक दूसरा आपका डॉक्यूमेंट है वो सुधर जाएगा, मतलब बन जाएगा। उसके बाद जो आपके विद्यालय नाम सुधारने हेतु विद्यालय लेटर पर जो प्रधानाध्यापक के द्वारा फ़ोटो लगाई जाती है उस पर आपको जिला शिक्षा पदाधिकारी का सत्यापन करना होगा, जिससे वो देख पाएंगे और आसानी से उसमें सुधार हो पाएगा। उसके बाद जाति कोटि सुधार हेतु जाति प्रमाण पत्र, ये आपके लिए जाति प्रमाण पत्र ये जो है जाति के लिए है। आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है वो मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, जिससे आप मैट्रिक सुधार हेतु, फ़ोटो सुधार हेतु आप काम करवा पाएँ। सबसे पहली बात शॉर्ट में बताएंगे, आवेदन पत्र एक आपको पेज लेना है, ए फोर साइज पेज, जिस पे आपको एक एप्लीकेशन लिखना है, जिसमें विद्यालय से अग्रसित करवाना है, विद्यालय से जो भी आपका दिक्कत है वो आपको लिख लेना है पहले अपने से, और उसके बाद विद्यालय में जाना है, ये दिखाना है, यहाँ पे मोहर लगवाना है, ये हो जाएगा। दूसरी बात, आपको कार्यपालक कार्यपालक दंडाधिकरण से अंग्रेजी लिपि में एक एफिडेविट बनवानी है, जिसमें एक सौ पाँच रुपये का टिकट लगवाना है। ये दूसरा आप करोगे तो ये दूसरा भी हो जाएगा। उसके बाद तीसरा जो है वो आपका क्या है कि आप जब फ़ोटो लेटर यानी कि लेटर पैड पर अपना विद्यालय के प्रधान अध्यापक के थ्रू आप जो अनुशंसा करोगे, उसमें आपको लेटर पैड पे फ़ोटो सुधार हेतु एक मैटर लिखवाना होगा कि हाँ मेरा फ़ोटो गलत लिखा गया है, और उसमें एक फ़ोटो चिपका के उसमें मोहर लगवाने होंगे। जैसे आप लगवा लेते हो, उसके बाद आपको अपने प्रधानाध्यापक से मोहर मरवा के उसको ले जाना होगा जिला शिक्षा पदाधिकारी के पास, और वो वहाँ से सिग्नेचर करवा के और करवाने के बाद आपको ये सारे डॉक्यूमेंट आपके मिल जाते हैं। और सारे डॉक्यूमेंट का आपको एक बात याद रखना कि जितने भी आप डॉक्यूमेंट बनाओगे सबका एक एक करके जीरोक्स कर लेना, क्योंकि ये काफ़ी आगे आने वाले सिचुएशन में काम आएंगे। क्योंकि उसके बाद आप अगर ओरिजिनल जमा कर देते हो तो आपके पास कोई भी प्रूफ नहीं रहेगा। तो आप एक बार जो भी आपके आवेदन पत्र होंगे या जो आवेदन करेंगे या एफिडेविट होंगे या नामांकन पंजीकरण में जिला शिक्षा पदाधिकारी के साथ सत्यापन होगा या फोटो सुधार तो जो लेटर पैड होंगे विद्यालय का, वो सब कुछ का आपका मोहर जो मरा होगा वो सब कुछ आपको एफिडेविट के सहित सब कुछ जो भी डॉक्यूमेंट आप बनवाओगे सबका जीरोक्स टू कॉपी या जो भी आप कहते हो वो आपको करवा के एक एक पेज रख लेने होंगे, क्योंकि बाद में आपको ये सब की ज़रूरत पड़ेगी। ये मिस्टेक आप मत करना क्योंकि बहुत दिक्कत हो सकती है। उसके बाद बात आती है आवेदन जमा करते समय सभी दस्तावेजों का छायाप्रति स्वप्रमाणित मूल दस्तावेज प्रस्तुत अनिवार्य है। दोस्तों कहने का मतलब ये है कि आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है, ठीक है, जैसे कि आप उसके लिए लगाओगे marksheet, marksheet में गड़बड़ी है आपके फ़ोटो सुधार के लिए, तो जो marksheet लगाओगे या जो डॉक्यूमेंट लगाओगे उसके नीचे आपको सेल्फ अटेस्टेड यानी स्वप्रमाणित लिखना होगा और लिख कर उसको जमा करना होगा। जमा कहाँ करोगे? तो जो आपके बोर्ड ऑफिस है वहीं पे आपको जमा करने होंगे, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे जाके एक फ़ोटो खींच करके रखे हैं जिससे आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो ये मेरा ही है। तो ये कुछ इस प्रकार से आप सुधरवा सकते हो। इसके लिए अगर आप चाहते हो कि नहीं और इससे रिलेटेड वीडियो बनाया जाए, जैसे कि मैंने पहले वीडियो बना दिया है जन्मतिथि कैसे सुधार करें, फिर वो वीडियो आ रहा है फ़ोटो सुधार कैसे करें, इसके बाद नाम कैसे सुधार करें, पिता का नाम कैसे सुधार करें, माता का नाम कैसे सुधार करें, इस पे भी रिलेटेड वीडियो बनाएँगे, एक एक करके वीडियो बनाएँगे जिससे आप आसानी से समझ पाओगे, ठीक है। तो मैंने आप सभी को ये अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास किया है और अगर हमको अच्छा लगता है और आपको भी अच्छा लगता है तो ज़रूर हमारे साथ बने रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और ऐसे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट करिएगा, चाहे जो आपका प्रॉब्लम है, अगर आप चाहते हैं इससे रिलेटेड वीडियो और बनाया जाए तो और वीडियो बनाया जाएगा, आप कमेंट तो करिए। और एक बात, अगर आप चाहते हो कि आपका तो marksheet गलत है और अर्जेंट है और कंपनी में देना चाहते हो, अगर करेक्शन करा के आप फेक डॉक्यूमेंट भी बनाना चाहते हो तो हमारे यहाँ फेक डॉक्यूमेंट भी बनाए जाते हैं। आपको सिंपली नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करने होंगे। जैसे आप उस पर कॉल करते हो उसके बाद हम कॉल रिसीव करेंगे और जो भी बात हो आप बता दोगे व्हाट्सएप पे, कॉल पे, जो भी आप के थ्रू आप कांटेक्ट करोगे, ठीक है। ईमेल भी है, ईमेल से के थ्रू भी आप कर सकते हो। तो मैं आपको और अच्छे से समझा दूँगा कैसे क्या करना है और करके भी दे दूँगा। ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैंने आप सभी के लिए बताने का प्रयास किया। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, बाय बाय।